असलाम अलेकुम फ्रेंड्स आर्टिस्टिक में चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूं मैं हूँ आपका मेंटोर जवाद इनस और आज जो क्लास में आप लोगे लेकर आए हूँ वो है वेक्टर स्मार्ट अब्जेक्ट क्लास कल मैं ने आप लोगों समझाया था कि रास् आपको समझाया कि आप कैसे इलिस्टेटर से फाइल ले जाकर उसमें चेंज़ करके और कैसे आप उसको यूटिलाइज कर सकते हैं चले चलते हैं क्लास की तरफ पर एक्जेंपल मैं यह एक बॉक्स ले लिया है मैं इसको जूम करके दिखा सकता हूँ आपको यह बने बॉक्स ले लिया है और मैं चाहरा हूँ कि यार मेरी इलिस्टेटर की जो फाइल है और वो फाइल एक्सिक्टली मेरे पास एज फोटोशॉप आए और विदाउट प तो मैं चाहरा हूँ कि यार इसे देखें मैं जिदा मर जूम करता हो कोई एफैक्ट लिए परता तो लेकिन जब मैं इसको लेके जाता हूँ अपने फोटोशॉप में इससे मैं ड्रेग और डॉप भी कर सकता हूँ और वाइस मैं कंट्रोल सी करूंगा कंट्रोल सी का मतलब कि वो कॉपी कर लेगा उसको तो कंट्रोल सी मैंने किया उसके बाद मैं जो है ना कंट्रोल भी इस जगह पर कर देता हूं तो मेरे हमारे पास एक option आ जाती है option box कुल जाता है जिसमें वो कहता है कि आपने shape player पर करना है patch पर करना है pixels पर करना है या smart object पर करना है जब भी आप shape पर करेंगे तो उससे क्या बनेगा फर्क पड़ेगा कि जो है ना जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यह आप देख सकते हैं कि इसका size बहुत जादा बड़ा है इसको मैं थोड़ा छोटा कर लेता हूं और जूम कर लेता हूं तो यह आप देख सकते हैं कि इसके सारे colors खतम हो गए लेकिन जो हम लों के पास original है illustrator की फाइल उसमें colors वगेरा सब कुछ हैं तो आपने shape पर नहीं करना इसको मैं delete कर देता हूं Ctrl V फिर दुबारा करता हूं तो उसके बाद हमारे पास option आ रही होती है pixels क patch एक simple सा होता है लेकिन pixels की option जादतर लोग utilize कर रहे होते है pixels पर मैं आता हूं तो यह हमारे पास एक box सा दे रहा होता है जब हम transform करते हैं तब यह box आ रहा होता है हमारे सामने उसके लाबा यह box दे रहा होता है और जब मैं इसको छोटा करूंगा और double click करके ok कर दूंगा तो तो यह आप देख सकते हैं कि उसने जो हमारे पास इलिस्टेटर वाली फाइल थी उसने उसको कितना ज्यादा बलर कर दिया और उसकी ऐसी किता ऐसी फेर दी तो इस वरा से हम लोग यूज़ करेंगे स्मार्ट ऑबजेक्ट जिसना मैंने आपको लास्ट क्लास में समझाया था कि स्मार्ट ऑबजेक्ट एक ऐसी चीज़ है कि जिसके तुरू आप जो है ना इमिजिस को जो रैस्टराइज इमिजिस होती है जब भी कोई आप फुट औरitel यहाव करते आं मोबाइल से फुट औरिकरपी करते हैं दूसरी या defense depends how is केर वह एक रस्टर इमेज होती है ले इस पर से यूज़ करते हैं तो यह हमारे सामने आगी है इमेज तो मैं चाहरा हूं कि यार विजाओट पिक्सल इचीज हमारे सामने एज़ इस आये साइज को तो यह आप देख सकते हैं कि इसने काफी हद तक उसको स्मार्ट अबजेक्ट को बड़ा भी करो आप छोटा भी करो बिल्कुल बलर नहीं हो रहा तो जब भी आपने यूज़ करना है आपने कोई भी वेक्टर फाइल को ले जाके फूटोशॉब में एडिटिंग कर या आपको फैक्ट देना चाह रहे हैं यापंने याद रखनी है यह थाइस को समार्ट ऑग्रेक्ट करना है यह ऐसे वेक्टर है इलिस्टेटर में एक्षॉब को लिए मिल्इट के अंगर हू? p.k मैंने बंद कर दिया और मैं बն ऐ आया कि आपने जो है इसमें चेंजिस करने है इसके color के चेंजिस करने आपने इस जगाग वाले color की चेंजिस करने तो आप क्या किस तरह करोगे तो otherwise photoshop पे भी हो सकता है लेकिन आप अगर आप इस पे कुछ editing करना चाहोगे वह आप नहीं कर सको क्योंकि यह as a smart object है जैसे मैंने लिखा आजेगा smart object thumbnail तो इसमें मैं जस्ट डबल क्लिक करूंगा तो यह illustrator में मुझे वही फाइल दुबारा open करके दे देगा कि आपने जो changes करने हैं वो कर लो तो अकसर वकात dialogue box भी open हो रहता है फिर जस्ट आपने उसने dialogue box को अपने okay कर देना है तो वह illustrator पे आपके पास खुल जाएगा यह चीज़ आपने याद रखनी है मैं दुबारा repeat कर रहा हूं कि आपने जस्ट इस पे double click करना है यह जो icon आपका आ रहा है तो यह आपकी illustrator में open हो जाएगा तो यह चीज़ हम्मेरे पास थी मैं इसको चाह रहा था कियार मैं इसको कोई और color कर दूँ फॉर इग्जांबल मैं इसको pink color करना चाह रहा था इसके जो wings की यह वली जो है शेप इस पर भी मैं pink color करना चाह रहा हूं और इस जगा पर भी मैं pink करना चाह रहा हूं तो यह मैंने overall pink कर लिया और यह मेरा मैं जस्चार हों के इतना ही हो जाए और यह same to same change हो के हमारे पास photoshop में आज़े तो इसके लिए मैं क्या करूँगा control s का button दबाऊंगा और इसको मैं control w कर दूँगा तो फिर मैं दुबार अपने photoshop पे आऊंगा तो यह आप देख सकते हैं यह हमारे पास इसने color change करके दे दिया तो कोई मुश्किल वाली बात नहीं है simple techniques हैं कि आपने illustrator से photoshop पे file कैसे लेके रहते हैं जितने भी new designers हैं उनको नहीं पता कि जो हैं जो बड़े designers हैं वो editing करने के लिए या कुछ शचका डालने के लिए हम photoshop पे लेके आते हैं तो यह चीज हमारे सामने आ गई है तो यह simple सी technique थी कि आपने just smart object पे क्लिक करना है यह चीज आपने याद रखनी है जब भी कोई आप illustrator से file लेके आते हैं और आप photoshop पे लेके आते हैं और उसकी pixel rate नहीं होना देना चाहते तो आपने हमेशा smart object यूज़ करना है तो मुझे उमीद है यह class आपको पसंद आई होगी उसके लावा हमारे चैनल पर यह आप देख सकते हैं मैंने different playlist अपनी upload की भी है आप इधर से सीख सकते हैं मैं illustrator की यह 26 classes full adopt illustrator की classes upload कर दी है और इसके लावा यह adopt photoshop की 26 class जो है मैंने upload कर दी है introduction को मिला के और यह जो हमारी class थी यह 27th number हो जाएगी class last class जो मैंने मेरी थी same to same is related थी अगर थोड़ी बहुत भी confusion smart object में या किसी चीज में है तो आप उदर से जाके सीख सकते हैं इलावा यह photoshop जो new version है 2019 का उसके लिहाद से मैंने अलग से playlist बनाई है तो मेरी इन playlist से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा तो आप अपनी जस्ट क्या करना है आप जब भी मेरे चैनल पे आते हैं तो आपने यह देखेंगे यह चीज़ बनी वियार योगी overall आपने में जो भी playlist open करें जाएस आप उस पर click करेंगे तो आपको sequence wise classes मेरी नजर आने शुरू हो जाएंगे उसके लावा अगर कोई भी confusion या कोई भी questions है आप मेरे group में यह मेरा group है artistic mentor के नाम से मैं description पर इसका link दे रहा हूँ आप जाएं join करें कोई भी question है आप directly भी मुझसे कह सकत हैं और मैं आपको help out करूँगा तो मुझे अमीद है यह class आपको पसंद आई होगी अगर आपको class पसंद आई है तो comment और like करना ना भूलिएगा क्यूंकि इसी से appreciation होती है और मेरा और दिल करता है कि मैं और ज़्यादा आपके लिए यह सब कुछ variations लाता रहूं तो मिलते है नेक्स टैटोरियल के साथ जवादियों इसको इजाज़त दीजिए अल्ला हाफिज